खरीब 100 करोण मोबाइल फोन ग्राकों को इस महीने से कॉल करने और डेटा यूज करने के लिए 40% या उससे भी कुछ ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे ये बात हम योई नहीं करने हैं दरसल रिलाइंस, जियो, एर टेल और वोडा फोन ने अपने टैरिफ प्लान महेंगे कर दिये हैं इन कंपनियों ने 2016 के बाद पहली बार टैरिफ महेंगे करने की घोशना की है विशलिशकों ने कहा है कि ये भारतिय टेलिकॉम इंडिस्टी के इतिहास में अब तक की सबसे बड़ी टैरिफ बढ़ोतरी है घाटे में चल रही वोडा फोन, आईडिया और एर टेल को हजारो करोन रुपे का बखाया जमा करने के लिए जनवरी के अंतितक की डेडलाइन मिली हुई है दूसरी और जियो ने कहा कि उसने टेलिकॉम इंडिस्टी को बनाए रखने में मदद करने के लिए ये कदम उठाया जिस पर 7 लाग करोन से अधिका कर्ज है और दुनिया का सबसे कम एवरेज डेवेन्यू परती यूजर है कमपनी के डेटा के अनुसार सितंबर में वोडा फोन आईडिया के पास करीब करीब 31 अग 10,000 करोन से भी ज्यादा यूजर्स है और एरटल के पास करीब 28 करोन सबस्क्राइबर थे दोनों कमपनीों ने या तो प्लान के साथ मिलाने वाले डेटा को कम कर दिया या फिर खीमतों में बदलाव किये हैं इसके चलते ग्राकों को मौझूदा प्लान के बराबर फाइदे पाने के लिए ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे तो लगातार जिस तरीके से जो अब ग्राकों को ज्यादा कीमत चुकानी पड़ेगी अब हम आपको ये बताते हैं जरा कि कब से देनी होगी ये ज्यादा कीमते हैं तो 3 दिसंबर से महंगा होगा टैरिफ एर टेल फोड़ा फोन आईडिया का प्रिपेट प्लान रिलाइंस जियो की 6 दिसंबर से लागू होगी बढ़ी कीमते हैं जियो के करीब 35 करोण गराकों पर इसका असर पड़ेगा और इसके प्लान कितने महंगे ये भी देखिए एर टेल टैरिफ से इसमें 50 पैसे से लेकर 2 रुपए 85 पैसे तक की व्रद्धी होगी तो Vodafone, Idea, Cell और सुविधा जनक तरीके से बढ़ाएगा पैसा जिसमें 40% तक महंगा होगा जियो का प्लान वहीं दूसरी कंपनियों के मुकाबले 300% ज्यादा मिलेगा फाइदा तो कितने परसंट तक ज्यादा लगेंगे पैसे Vodafone, Idea और AirTel का बेसिक प्लान रिवाइज हुआ है 28 दिन वैलिडिटी और 100 MB डेटा अब 49 रुपह में इसके कीमत में 40% का इजाफा 200 SB डेटा प्लान अब 89 रुपह में मिलेगा इसके कीमत में 21% का इजाफा होगा तो Vodafone, Idea के पापुलर प्लान्स में 50% की बढ़ोत्री होगी 84 दिन की वैलिडिटी अब 599 रुपह में होगी तो नए प्लान में रोज करीब-करीब 1.5 GB डेटा मिलेगा AirTel में 3 मेने की वैलिडिटी के लिए खास प्लान होगे रोजाना 1.5 GB और 2 GB डेटा के लिए जो है वो अतिरिक्त देना होगा आपको वहीं जो मेहंगी दरों को लेकर के अब लोगों में भी सुब गहाट टेज हो गई है आगरा की बात करें तो आगरा में मेहंगी दरों पर लोगों का क्या कुछ कहना ज़रा सुनिये कम्पनियों ने अपने रेट बढ़ा दिये हैं 50% तक बड़ुतर ही हो चुकी है हम याँ एक कम्मिनिकेशन की दुकान पर खड़ हुए हैं या पर कुछ लोग हमाई साथ हैं हमारी जेब तंखा विल्कुल आधी हो गई है हमारी जेब में कुछ बचेगा नहीं हम अपने भरान पोसंड पड़ेवार का नहीं कर पाएंगे और जिन्दगी जीना दूबल से बत्तर से बत्तर होगा जा रहा है आपका पूरा नाम मेरे नाम स्वानु गुमार स्वानु जी जो कंप्रियों ने रेट बढ़ा दियों से आपको बजट पर क्या फरक पड़ रहा है तो इससे आपके बज़ेट पर कोई फरक पड़ा है अच्छा बजट में यहां के जो चारे था एक सुनी नियर्मेक अब अपका पूरा नाम मेरा नाम नाम दीपक टोधिल पीपक जी यह बताइए जो आपके पर पास गहाता था ता जो अपके पहले रिचारज कम का कर रहा था था क्या फरक पड़ रेट बढ़ने से वारक पड़ा नियुक्त अपनी तो कस्टमर को समझ में ही नहीं आ रहा ही कित तो यहां पर हमने कुछ लोगों से बात करी कुछ दुकान दारों से बात करी तो कंपनियों ने रेट बढ़ा दिये प्याज की महगाई से पिचारा मजदूर का मद्दमबर की परवार का पहले से बजट विगड़ा हुआ था लेकिन तो यह तो बात थी ताजनकरी की तरह लखनव की बात करते हैं राज़ानी लखनव में भी लोग कॉल दर महंगी होने से नाराज है अपना घाटा कम करने के लिए गराहकों की जेव बोज बढ़ा दिया है और यह लगातार तीन तारीछ से जो पूरे प्लान बदल जाएंगे और इससे लेकर के लगातार जब लोगों से बाचीत की जा रही है कि यह तो पता चला कि जो दोर एक था कि मिश्काल वाला वो कहीं ने कहीं फिर से वापस आ सकता है और कुल मिलाकर यह जो पूरी योजना बनाएगे उससे लेकर के लोग नाराज हैं उनको साब कहना है कि जिस तरीके से पूरी चीज़ा की जा रही है कहीं ना कहीं वह लोगों को परिशान करने की पूरी प्लानिंग है आप से जानना चाहेंगे जिस तरीके से कॉल रेट महंगी हो रही है उसको लेकर क्या कुछ देखते हैं कैसे देखते हैं कि जो कुछ चीज़े चल रही है काल लेट मोबाइल के बारे भी काल लेट तो कम होना चाहिए इससे हम लोग बहुत प्रभावित हो रहे हैं कुछ चीज़े हो सकती हैं क्लशी तो करने लगेंगे कि मेरे मेरे पैसे कम खर्ष हैसे की लेकर के पूरी चली रही थे और अब लोगों की अदत में आ चुका है लंबी-लंबी बाते करते हैं जो पहले दो या तीम नेट में स्वाप्ट हो जाती थी अब वो कहीं न कहीं जाके घंटों-घंटों की बाते होती हैं और यह सारी चीजे प्रभायूत करेंगे आप से जाना चाहेंगे कि जो रेट महंगे हो रहा है किस तरीके साथ इसको देखत दिक्कत बहुत पड़ रहा है सल जी मजदूरी आदमी में अबहुत ज्याद दिक्कत पड़ रहा है सल जी क्या कि अंदर साथ महराज्गी है और लोगों का कहना भी है कि जो श्काल वाली परंपरा थी वह कहीं ने-कहीं वापस आए गया और रिचार्ज को लेकरके तमाम त कि क्या जो कमपनिया हैं वो कुछ ग्रांकों के लिए करती हैं कोई राहत वाली बात लेकर आती है या वो अपने जो उनका जो प्लान है जो महंगाई को लेकर करके जो प्लान जो राहत रेट को महंगे किया जा रहा है उसी पर चलेंगे या कोई राहत देने के भी कोई योजन अधर प्रियाग राज के लोग भी कॉल दर महंगी होने का विरूद कर रहे हैं पर अत्रिक्त बोज बढ़ने वाला है मुबाइल पर बात करना और डेटा इस्तमाल करना अब महंगा होने जा रहा है बताय जा रहा है कि 50 फीजदी तक मुबाइल की दरें वह महंगा होगी हाला कि यह दरें केवल प्रिपेड भुगताओं के लिए हैं हमाई साथ कहां पर कुछ चात्राइं हैं कुछ लोग हैं प्रियागराज के हैं मुन से बाचीत करते हैं बाइद आप यह बढ़ी हैं लगब हर चीजों का दाम बढ़ा रहा है कि मोबाइल यूजर पहले से काफी ज्यादा बढ़े हुए हैं तो कंपनियों को कोसिस करना चाहिए कि मोबाइल कम से कम मतलब जो टॉप आप है जो रिचार्ज है कम से कम रेट में उखलब दोना चाहिए बहुत बढ़ी समस्या हैं कि यह से पैसे लूटे जा रहे हैं पहल है एक तरीके से दोखा धड़ी है जो कंपनियों को बंद करना चाहिए तो हमाई तास कुछ आत्राइं भी हम आपसे बात करेंगे यह बताए कि इतनी बढ़ी है अब समस्या तो यह काफी बढ़ी है क्योंकि हर चीज का तो रेट बढ़ी रहा है सबजियों का बढ़ रहा है तो हम लोगों के बिना इंटरनेट के कोई काम हम लोगों का पॉसिबल ही नहीं है अब पॉकिट मुनी तो हमें उतनी ही मिलती है उसके अंदर ही हम लोग कैसे मेनज करेंगे अम मैं तो यह करूंगी सारी मोबाई कंपनियों से कि यह पहले जैसा रिशार्ज था वैसा ही कर सब्सक्राइब बढ़ेंगी मैं तो यही कहना चाहूंगी कि पहले जैसा कुछ और चात्राइब यह बहुत बड़ी समस्या हो गई है और जो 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 चार्ज पहले चार्ज हो में होता था वो अब सीधे डारिक 50% बढ़ गया है वो डारिक सेवंटी सेवन हंडे में होने इसलिए वज़े से बहुत जादा रिचार्ज मतलब बहुत समस्या बढ़ गई और गैस का यह सब्सक्राइब कि आप लोग को हो जाएंगी क्योंकि आप लोग इस चात्रा है एक लिमिटेड पॉकेट मनी आपको मिलती होगी और उस पॉकेट मनी से आप लोग टॉप हो जाएगी पैरेंट्स भी हमारे थोड़ा सपोस्स करते हैं लेकिन यह है कि अब इतनी सम अधर हो गया हो गया सब कुछ इतना बढ़ गया है उसके बाद लगे उनको पूरे बढ़ाने लगे एक बार गी तो अब इसमें हम लोग की पैरेंट्स जितना दे सकते उतना दे सक यहां कि जो लोग हैं प्रियागराच की जनता है वो यही कह रहा है कि मूबाईल के दरों के अधाफे में काफी परिशानियां होंगी और सब्यांधिक karşı आएंगी और इसमें सब्यां हैं बढ़ते ही हैं चाहे वो सब्रीयों के दाम हो या फिर गैस सिलंडर के ऐसे में मुबाइल के दरों में इदाफा होने से काफी दिक्कते बढ़ जाएंगी वीडियो जनलिस्ट रंकित बादिया के साथ सब्सक्राइब लाइफ टूड़े प्रियाग राज तो इसी के साथ इस खास पेशकर्श में इतना ही नमस्कार